नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। देश देश के प्रधानमंत्री 19 नवंबर को क्रिकेट के वर्ल्ड कप की शानदार जानदार तैयारी में लगे हुए हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं, भारतीय वायुसेना के विमान भी स्पेशल शो करेंगे और इस बीच प्रधानमंत्री की जो तैयारी चल रही है उस पर तो खबरें लगातार आ रही हैं और इतना जबरदस्त फील गुड है कि ना ही प्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को याद आया और ना ही उनके प्रिय मीडिया को याद आया कि जिस समय ये भव्य दिव्य तैयारी चल रही है उस समय देश में सात दिनों से 41 मजदूर, 41 मजदूर 160 घंटे से भी ज्यादा समय से जीवन और मौत की लड़ाई लड़ रहे हैं। सरकारी परियोजना के तहत जो सुरंग बन रही है उसमें फंसे हुए हैं। मोदी जी की यह तस्वीर तो सब जगह आ रही है जिसमें वह अपने प्रिय मीडिया कर्मियों के साथ हंसते हुए मुस्कुराते हुए फोटो खिंचा रहे हैं, लेकिन इनमें से कोई भी मीडिया कर्मी इन भारतीय मजदूरों की कहानी कहने के लिए, लाइव कवरेज करने के लिए उत्तराखंड तक नहीं जाता। और दूसरा अहम सवाल, भारत लगातार जो विकास कर रहा है, आधुनिक तकनीक हमारे पास है और उसका जमीन पर जब टेस्ट होता है कि एक सुरंग में फंसे हुए लोगों को निकालना है, तब आप देखिए जिस तरह से सारी राहत की प्रक्रिया रुक जाती है, तकनीक वहां पहुंच नहीं पा रही या पहुंचकर भी इतनी बड़ी विनाश लीला को रोक नहीं पा रही, इस पर आखिर खबर क्यों नहीं है? दोस्तों, ये दोनों खबरें बहुत अलग-अलग हैं। क्रिकेट का जुनून, क्रिकेट में भारत की जीत, उसकी तैयारी, यह सब कुछ हम तक आप तक पहुंच रहा है। लेकिन उससे जुड़ा हुआ जो दूसरा सवाल है कि भारतीय नागरिकों की जिंदगियां वो जिस तरह से दांव पे लग रही हैं, वह पिछले 6-7 दिनों से क्यों गायब हैं? क्यों नहीं ये मीडिया कर्मी जिनके साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कभी सेल्फी लेते हुए दिखाई देते हैं और कभी हंसते मुस्कुराते हुए फोटो खिंचाते हैं, इनमें से एक भी शख्स उत्तराखंड में चार धाम परियोजना जो बन रही है, जिस परियोजना में 12,500 करोड़ रुपए खर्च होने हैं, उस परियोजना के तहत जो सुरंग बन रही है, उस सुरंग में ये जो ट्रेजेडी होती है, जिसे वहां के लोग स्टेट मेड ट्रेजेडी की संज्ञा दे रहे हैं, इसमें से एक भी शख्स जो आपको स्क्रीन पे फोटो दिखाई दे रही है, यहां पर लाइव कवरेज करने क्यों नहीं पहुंचता?
यह सवाल बहुत अहम है दोस्तों, क्योंकि ये तमाम लोग जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, इनके मीडिया घराने भारत से लेकर पहुँच जाते हैं इजराइल, जिस समय इजराइल हमला करने की तैयारी कर रहा होता है फिलिस्तीन पर, और वहाँ से लगातार ये एंकर्स लाइव कवरेज कर रहे होते हैं। विदेश की धरती, विदेश की धरती में चल रहा युद्ध, और उसमें भी इजराइल के पक्ष में खड़े होकर रिपोर्टिंग करने में इन्हें न समय लगता है और न ही शर्म आती है। लेकिन अपने ही देश में, देश की राजधानी से कुछ सौ किलोमीटर दूर पिछले छह दिनों से, छह से सात दिन हो गए हैं, सुरंग में फंसे हुए हैं भारतीय नागरिक। और देखिए मीडिया की तरफ से इस पे कहीं से कोई कवरेज नहीं है। यहां मैं आपको याद दिलाना चाहूंगी, कुछ साल पहले एक बोरिंग में जब बच्चा गिर जाता है, क्योंकि वहां टीआरपी बटोरनी होती है, ये तमाम मीडिया घराने लाइव कवरेज करते हैं। लेकिन यहां पर चूंकि सवाल उत्तराखंड में चल रही डबल इंजन सरकार से जुड़ा हुआ है, क्योंकि यहां सवाल जुड़ा हुआ है ऐसी परियोजना से जो जब से शुरू हुई है दिसंबर 2016 से, तब से लेकर अभी तक इसके इर्द गिर्द भीषण आशंकाओं का दौर चल रहा है। लगातार तमाम लोग कह रहे हैं कि यह जो इतने बड़े पैमाने पर सड़क का निर्माण हो रहा है, चार धाम को जोड़ा जा रहा है, इसके लिए जितने बड़े पैमाने पर विस्फोट हो रहे हैं, सुरंग खोदी जा रही है, यह सब विनाश लीला को आमंत्रित करने का काम हो रहा है। और देखिए, यह तकरीबन पांच किलोमीटर लंबी सुरंग है, 4.5 लम-, किलोमीटर लंबी सुरंग। और इसमें यह जो शुरू होती है सिलक्यारा से लेकर डांगल गांव के बीच ये बनती है। और इस सुरंग को लेकर अब जो खबरें आ रही हैं उससे साफ होता है कि कहीं से भी जो सुरक्षा की चीजें थीं, चाहे वो गैस निकासी की बात हो, चाहे एक अल्टरनेटिव रूट की बात हो, कुछ भी नहीं किया गया था। और हम सब जानते हैं कि यह जो चार धाम परियोजना है, जिसमें केदारनाथ, बद्रीनाथ, यमुनोत्री और गंगोत्री को जोड़ने के लिए 889 सौ किलोमीटर लंबी सड़क बननी है और इसके लिए हजारों रुपए तो खर्च होने ही हैं, साथ ही बड़े पैमाने पर इस पूरे इलाके की जो टोपोग्राफी है, जो पर्यावरण है, उसमें बड़े पैमाने पर दखल देने की जिस तरह की कोशिशें हैं, वह किस तरह से जानलेवा हो सकती हैं, यह सुरंग वाली जो दुर्घटना है वह बता रही है। सवाल सिर्फ इस परियोजना का ही नहीं है। अभी अगस्त, 14 अगस्त को ही ऋषिकेश से कर्णप्रयाग के बीच जो रेल प्रोजेक्ट, उसमें शिवपुरी टनल में भी पानी भर गया था। 141 मजदूर और इंजीनियर फंस गए थे। बड़ी मुश्किल से सबकी जान बचाई गई। और हम सब देख रहे हैं, हम सबने देखा है कि किस तरह से जोशीमठ पूरा धस रहा है और लगातार इसे लेकर खबरें आ रही हैं। सवाल बहुत सीधा सा जो पूछा जाना जरूरी है, जिस समय यह सेलिब्रेशन का मूड है उस समय भी पूछा जाना जरूरी है कि आखिर ये जो लगातार लोगों के जीवन से खिलवाड़ की एक अलग ढंग की राजनीति है जिस पर चर्चा भी नहीं होती है, हमें दुख इस बात का है कि ये खबरें भी नहीं बनती हैं। खबरें एक तरह का पीआर, पीआर कवरेज जो होती है वह बनती है। सवाल सीधा सा है, सबको मैच पसंद है, सब मैच में चाहते हैं कि भारत की जीत हो। जब भव्य दिव्य फोटो के बीच आप यह भी ध्यान रखिए कि इस पर भी कवरेज होनी और हमारी आपकी चिंता इन भारतीयों को बचाने पर भी होनी चाहिए और हमें अपनी सरकार और न्यायपालिका से भी इस परियोजना के बारे में बात करनी बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, एक और तस्वीर आपकी स्क्रीन पर। यह तस्वीर हमारे आपके प्यारे भारत और इसके स्टेशनों की है, स्पेशल ट्रेनों की है। यह वह ट्रेन नहीं जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरी झंडी दिखाते हैं और ट्रेनें और प्लेटफॉर्म बिल्कुल साफ सुथरे, बहुत कम लोगों के साथ दिखाई देते हैं। यह मौका है छठ का। छठ के लिए भारतीय रेलवे स्पेशल ट्रेनें भी चलाती है। स्पेशल ट्रेनों का क्या हाल है यह आपके सामने है। सिर्फ इतना ही नहीं, इस बार जिस पर खबर बहुत कम है और जो खबर बहुत बड़ा चौंकाने वाली है वह यह कि इन स्पेशल ट्रेनों और बाकी ट्रेनों का किराया हवाई जहाज के टिकट से भी ज्यादा है। जी हां, यह टिकट देखिए। एक व्यक्ति छठ पूजा के मौके पर मुंबई से पटना के लिए टिकट बुक करते हैं। कीमत देखिए, दस हजार रुपए कीमत है। और आप देखिए, यह जो टिकट बुक हुआ है इसमें यह जो क्लॉज है यह बता रहा है कि किस तरह से लूट चल रही है। बेसिक फेयर एक ही है, लेकिन जिस तरह से मार्केट के भरोसे कर दिया गया है कि जब मांग ज्यादा होगी तब टिकट का किराया बढ़ जाएगा। सिर्फ इतना ही नहीं, जो खबरें आ रही हैं हालाँकि बहुत कम है, लेकिन उससे यह भी पता चल रहा है कि भीड़ इतनी ज्यादा है, ट्रेनों में जगह नहीं है, हवाई यात्राओं और उनका किराया तो वैसे ही आसमान पे चढ़ा हुआ है, और ऐसे में लोग बसों की तरफ रुख कर रहे हैं। इन बसों में किस तरह की भीड़ है और इनके किराए भी बेलगाम हैं। मोदी जी का जो विकास है उसने निश्चित तौर पर किरायों को बेलगाम किया है और साधारण भारतीय नागरिक के लिए जीना और मुश्किल किया है। एक ट्रेन टिकट दस हजार रुपये, बारह हजार रुपये, सत्रह हजार रुपये, इतने रुपए के टिकट बिक रहे हैं। और देखिए, इन पे खबरें बहुत कम हैं। जो लोग भुक्तभोगी हैं वे खुद ही सोशल मीडिया पर अपने टिकट्स के स्क्रीनशॉट शेयर कर रहे हैं और महान मीडिया उन स्क्रीनशॉट्स के जरिए खबरें कर रहा है। हमारे दौर का सबसे बड़ा नरसंहार, सबसे बड़ी तबाही हो रही है फिलिस्तीन की धरती पर, गाजा पट्टी में। मानवता की तबाही है यहाँ पर। और देखिए, इसके खिलाफ अमेरिका से लेकर दुनिया भर में, जी हाँ, दुनिया भर में भीषण विरोध हो रहे हैं। चाहे सैन फ्रांसिस्को का बे ब्रिज बंद कर दिया गया हो या फिर अनगिनत टीवी चैनलों, अखबारों के सामने विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं लोग और उनकी गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। लंदन से लेके तमाम यूरोप में प्रोटेस्ट बढ़ रहे हैं। इससे एक अंदाजा होता है कि दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय नियम हो, अंतर्राष्ट्रीय कानून हो, लेकिन जब युद्ध अपराध ताकतवर देश करते हैं, और ऐसे देश, यहाँ मैं जिक्र कर रही हूँ इजराइल का, जिसके पीछे पूरा का पूरा सपोर्ट है अमेरिका का, जब ये लोग युद्ध अपराध करते हैं, बच्चों का क़त्लेआम करते हैं, अस्पताल पे बमवर्षा करते हैं, एक अलग ढंग का झूठ रचते हैं, ऐसा झूठ जिसमें मजबूरी में बीबीसी तक को खबर करनी पड़ती है कि जिस तरह का झूठ रचा गया कि अस्पताल के नीचे, जी हाँ, यहाँ मैं जिक्र कर रही हूँ गाजा पट्टी में चलने वाले अल शिफा अस्पताल की, जिसमें बड़े पैमाने पर विध्वंस किया गया, आईसीयू में तमाम लोग मर गए। क्यों? क्योंकि एक झूठ रचा इजराइल ने कि इसके नीचे ही नेटवर्क है हमास संगठन का। लेकिन इस दरमियान गाजा गाजा की जो भीषण परिदृश्य है, वह देखना, महसूस करना और यह देखना कि इतने देशों के होने के बावजूद फिलिस्तीन, गाजा, वेस्ट बैंक को बचाने के लिए एक देश भी सामने नहीं आया। बहुत मुश्किल से कुछ देशों के लोग इतनी विभीषिका होने के बाद, इतना खून बहने के बाद, इतना बच्चों के मरने के बाद अपने स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। लेकिन मरने वाले मर रहे हैं और मारने वाली इजरायली सेना लगातार क़त्लेआम कर रही है। और इसी बीच जो विरोध के स्वर हैं, उनमें एक स्वर न्यूयॉर्क टाइम्स मैगजीन की जो पोएट्री एडिटर हैं एनी बॉयर, उनका भी है। उन्होंने इस्तीफा दिया और उनका इस्तीफा हम सबको पढ़ना चाहिए और ख़ास तौर से उन लोगों को जो मीडिया के इस पक्ष या उस पक्ष से किसी भी रूप में जुड़े हुए हैं। और इसी बीच न्यूयॉर्क टाइम्स ने अपने दो लेखकों को सिर्फ इसलिए निकाल दिया क्योंकि उन्होंने गाजा पर इजरायली हमले के खिलाफ एक अपील पर हस्ताक्षर किए थे। आइए पढ़ते हैं न्यूयॉर्क टाइम्स की मैगजीन की जो एडिटर, उन्होंने जो इस्तीफा दिया वह क्या है। I have resigned as a poetry editor of New York Times Magazine. The Israeli state's US-backed war against the people of Gaza is not a war for anyone. There is no safety in it or from it, not for Israel, not for the United States or Europe, and especially not for the many Jewish people slandered by those who claim falsely to fight in their names. It is only profit in its deadly profit of oil interest and weapon manufacturers. उनके साहस को सलाम, शुक्रिया।